हर हर महादेव, जय शिव, जय भोले बाबा। तो दोस्तों आज है 31 जनवरी और महीना का अंतिम दिन है। तो चलिए देखते हैं आज कितना भीड़ है बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर में। तो अभी अगर आप देखेंगे तो अभी हम यहाँ पे एंट्री कर चुके हैं और दूर से तो हमें काफ़ी खाली नज़र आ रहा है। तो देखते हैं आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको भी कि आज की क्या स्थिति है बाबा बैद्यनाथ धाम का और कितनी भीड़ है। बेसिकली मैं जो है थोड़ा लेट ही आया हूँ, लगभग ग्यारह बजे के आसपास, तो इसलिए हो सकता है कि अभी भीड़ कम होगा और पहले हो सकता है कि भीड़ होगा। तो बेसिकली इस इस समय तक प्रत्येक दिन काफ़ी भीड़ रहता था, लेकिन आज की क्या स्थिति वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं, मैं अभी आपको सबसे पहले दिखाता हूँ माँ पार्वती का मंदिर। तो ये देख सकते हैं, मैया पार्वती का मंदिर में अगर आप देखें तो अभी भी भीड़ है। देखते हैं बहुत सारे श्रद्धालु जो है जलार्पण करने के लिए जा रहे हैं और ये है मैया पार्वती का मंदिर। अब चलते हैं, हम आपको दिखाते हैं शिव बाबा का मंदिर। तो ये है भोले बाबा का मंदिर। अगर मैं आपको दिखाऊं एक बार हर हर महादेव जय शिव ज़रूर लिखेगा कमेंट बॉक्स में। तो ये देख सकते हैं बाबा बैद्यनाथ धाम का मंदिर है और यहाँ पे एक देख सकते हैं जो भी अपनी मनोकामना है वो मांग रहे हैं और बाबा सभी की सुनते हैं। तो चलिए आगे मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना भीड़ है, वो लाइन दिखाते हैं। बेसिकली काफ़ी भीड़ देखने को मिलता है इस समय तक और अभी अगर आप देखेंगे तो पूरा जो है खाली पड़ा हुआ है, देख सकते हैं। आज ज़्यादा भीड़ नहीं था, आ, वजह क्या था नहीं पता, लेकिन आज जो है बहुत खाली है, देख सकते हैं। आराम से आज पूजा कर सकते थे। मैं चाहता तो मैं भी करता, लेकिन आज मैं नहीं गया अंदर, आ, कुछ रीज़न था। तो आगे चलते हैं, मैं आपको आगे भी दिखाता हूँ। पूरा जो है ये जो पथ में जो काफ़ी भीड़ रहता था, लाइन एकदम भरा पड़ा हुआ रहता था, आज ऐसा देखने को मिला, लगता है कि पूरा काम खाली है। मैं एक बार फिर से आपको कैमरे को घुमा के दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं। इस समय मैं हर एक बार आपको दिखाता था कि पूरा भरा पड़ा हुआ रहता था, लेकिन आज पूरा खाली है। तो आगे भी मैं आपको दिखाता हूँ। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा। तो आगे चलते हैं। पश्चिम ये दरवाज़ा है, इधर भी काफ़ी भीड़ रहता है। इधर से आप निकल सकते हैं, इधर से ही प्याड़ा गली जा सकते हैं। और आगे जो हम निकास द्वार दिखाएंगे आपको, जो कि बाबा बैद्यनाथ धाम में जो गर्भगृह से दर्शन करके निकलते हैं। और बेसिकली मैंने आपको गर्भगृह का एक वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो उनको भी देख लीजिएगा। और सपोर्ट के लिए आप मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ़ोनपे नंबर होगा, उससे कुछ भी सपोर्ट हेल्प कर सकते हैं, पे कर सकते हैं और कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे व्हाट्सअप नंबर है, कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी प्रकार से आपको दिक्कत होगा बाबा बैद्यनाथ धाम से, पंडित जी या किसी प्रकार रहने से, तो ज़रूर हमें कांटेक्ट कीजिएगा। तो यह है निकास द्वार। आज के लिए इतना ही। हर हर महादेव।